Hey guys, welcome to the channel, this is Sachin Bhardwaj और आज हम लोग चैप्टर फिफ्थ मनी को कवर करेंगे। मनी को जानने से पहले हमें ये पहचानना पड़ेगा कि जब मनी नहीं थी तो हम, हमारे जो एंशिएंट सिविलाइजेशन थी वो क्या ऐसे सिस्टम को यूज करती थी जिससे कि वो अपनी नीड्स को सेटिस्फाई कर सके। तो बेसिकली अगर मैं एग्जांपल दूं, ये मार्कर है। अब मुझे मार्कर की नीड है, मुझे मार्कर लेना है और मैं बुक्स सेल करता हूँ, मैं बुक्स बेचता हूँ। तो किसी व्यक्ति को अगर बुक्स की जरूरत है वो मेरे से कॉन्टेक्ट करेगा, मैं उसे बुक्स एक्सचेंज करूंगा और वो मुझे मार्कर एक्सचेंज करेगा। इससे हम दोनों की ही जो वांट्स है और जो हम दोनों की डिजायर है वो सेटिस्फाई हो जाएंगी, ठीक है ना। तो बेसिकली इस सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं, बार्टर सिस्टम। तो मैं नाम लिख देता हूं यहाँ पर, क्या है सिस्टम का नाम, बार्टर सिस्टम। ये बहुत बढ़िया चल रहा था। जैसे जैसे इंसानों की डिमांड बढ़ती गई, अब ये सिस्टम वहां पे एप्लीकेबल बहुत अच्छे से हुआ जहां पर हमारे जो, जहां पर ह्यूमंस की जो डिमांड थी वो बहुत लिमिटेड थी। अब आपको भी पता है जैसे जैसे इंसान के पास रिसोर्सेज आते जाते हैं, हमारी जो डिमांड्स है वो अनलिमिटेड वांट्स में चेंज हो जाती है। हम लोग कुछ ना कुछ वांट्स करते ही रहते हैं, मतलब हमारी जो इच्छा है वो कभी खत्म नहीं होती है। तो एक दिन ऐसा आया जब इंसानों की डिमांड फुलफिल नहीं हो रही थी एक्सचेंज करने से भी, तो इसको हम लोग बोलते हैं पहला double coincidence of wants, double coincidence of wants. अब बार्टर सिस्टम की जो कमियां थी, चार कमियां जो थी, उस कमियों की वजह से ही मनी का इन्वेंशन हुआ, मनी उसकी वजह से ही आई। तो अब पहली कमी थी डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स। जैसे कि मेरे पास वीट्स का काफी सारा स्टॉक है, मुझे राइस चाहिए, पर मेरे पास गेहूं है, मुझे चावल चाहिए, पर जो सामने वाला व्यक्ति है उसके पास कैटल्स है, उसके पास गाय है, भैंस है, उसको वीट चाहिए, उसके पास चावल नहीं है। तो मुझे, मेरी जो डिमांड है वो तो राइस की है, तो मेरी डिमांड उस सामने वाले व्यक्ति से फुलफिल नहीं हो सकती और उसकी डिमांड मेरे से फुलफिल हो रही है क्योंकि उसको उसको क्या चाहिए, वीट चाहिए। तो इसीलिए दोनों की सेम डिमांड होना, इसका कोइंसिडेंस बहुत ज्यादा कम था, मतलब ऐसा होना बहुत चांसेस कम होने लग गए, जिसकी वजह से बार्टर सिस्टम क्लैश कर गया, ठीक है। सेकंड पॉइंट क्या आता है, lack of store of value. उस टाइम पे जो एंशिएंट सिविलाइजेशंस थी, हम lack of store of value हुआ करता था। सपोज करो अगर मेरे पास वीट है, अगर मेरे पास राइस है, अगर मेरे पास ग्रेन्स है, तो मैं उसको स्टोर करके नहीं रख सकता था for a long period of time, just because they are perishable goods, क्योंकि वो खराब हो जाते हैं ना बहुत जल्दी। जैसे आज हम लोग मनी को स्टोर करके रख सकते हैं कहीं बैंक अकाउंट में या कहीं भी हम लोग उसको स्टोर कर सकते हैं अपने घर पे भी, तो इन चीजों को हम लोग अपने गुड्स को स्टोर करके नहीं रख सकते थे। तो सेकंड जो कमी थी वो क्या थी, lack of store of value. इतना समझ आ गया। फिर थर्ड है lack of measure the value. अब वैल्यू मेजर करने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आया करती थी। सपोज करो मेरे पास क्या है, ग्रेन्स है, वही सेम मेरे पास वीट है, राइस है। अब मुझे क्या चाहिए, मुझे एक हॉर्स चाहिए। अब मैं उस हॉर्स के बदले कितने किलोग्राम या कितने जो केजी है मैं उतने वीट दूं सामने वाले को, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता था कि हम लोग एक्सचेंज किस बेसिस पे करें। या तो हम हॉर्स को, हॉर्स का वजन करें और उसके हिसाब से वीट दें, तो लग रहा है ये ज्यादा देना पड़ेगा हमें। तो बेसिकली हमारे पास मेजर, उसकी जो एक्सचेंज वैल्यू थी उसको मेजर करने का कोई सिस्टम नहीं था, जिसकी वजह से बार्टर सिस्टम क्लैश हो गया। ठीक है, फिर फोर्थ पॉइंट आता है लैक ऑफ डेफर्ड पेमेंट। अब लैक ऑफ डेफर्ड पेमेंट का मतलब क्या होता है, आज हम लोग किसी से पैसा ले लेते हैं, दस हजार रुपए मैंने किसी को लिए, अब उसने बोला कि ये भाई मैं दो परसेंट का ब्याज लूंगा उस पर, तो टेन थाउजेंड का जो टू परसेंट है मैं उसको at the time of return जब मैं करूंगा वो लोन तो चुका दूंगा ना। तो एक वैल्यू है ना कि आपको आज इतना पैसा लिया है और कल को इतना पैसा देना है। अब बार्टर सिस्टम में हम ऐसा नहीं कर सकते, किसी ने मुझसे हजार किलो चावल उधार ले लिए, अब मैं उससे रिटर्न में कितने केजी चावल लूं या सेम क्वालिटी के चावल मैं वापस कैसे लूं, क्योंकि there are n number of varieties of rice. तो बेसिकली हम डेफर्ड पेमेंट भी बार्टर सिस्टम के अंदर नहीं कर सकते, उधार पेमेंट नहीं करी जा सकती बार्टर सिस्टम के अंदर, क्योंकि क्योंकि same quality, same colour, same texture और सेम वेट, तो ये सारी चीजें मिलना बहुत मुश्किल था अगर हम लोग किसी से उधार करते भी है या किसी, किसी को उधार देते भी है बार्टर सिस्टम के अंदर। अब ये सारी कमियां थी बार्टर सिस्टम की। किसी चीज की कमी की वजह से ही नई चीज इन्वेंट होकर आती है। अब कमी ये थी, इसका at the at the time of result क्या आया सर, मनी इन्वेंट हो गई। अब मनी बस एक पीस ऑफ पेपर है जो कि हमें किसी भी चीज की वैल्यू निकालने में हेल्प करती है और एक्सचेंज करने में हेल्प करती है। सपोज करो ये मार्कर ट्वेंटी का है, तो मैं ये मार्कर लेकर के ट्वेंटी रुपीज देकर आया हूं, तो क्या मतलब है, इसकी जो वैल्यू है वो ट्वेंटी रुपीज है, तो उतनी एग्जैक्ट वैल्यू की जो मनी है मैंने सामने वाले स्टेशनरी वाले को दे दी। तो बेसिकली उसकी भी डिमांड फुलफिल हो गई क्योंकि उसको अर्निंग करनी है, मेरी भी डिमांड फुलफिल हो गई क्योंकि मुझे ये मार्कर चाहिए था। तो बेसिकली मनी इन सब चीजों पे, मनी ने इन सब चीजों की जो खामियां हैं वो सब दूर कर दी। बार्टर सिस्टम के बाद जो नई economy चालू हुई वो मनी की हुई। अब money in the form of paper currency भी हो सकता है, कॉइन में भी हो सकता है, और आजकल तो डिजिटल करेंसी भी आ गई है। डिजिटल करेंसी इंडिया की ऑफिशियली लॉन्च हो चुकी है। अब ये सारी चीजें आप लोगों को तो समझ आ गई होंगी। अब हम मनी के functions को पढ़ते हैं। मनी को अलग मन, अब हम मनी के functions को पढ़ते हैं। मनी के functions को अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं इन सब के पीछे से ये लैक हटा देता हूं।
ये चारों ही मनी के functions में चेंज हो जाएंगे, तो आपको दोनों चीजें दो बार अलग से करने की जरूरत नहीं है। अगर उसमें आ जाए लिमिटेशंस ऑफ बार्टर सिस्टम तो यहाँ लैक ऑफ लगा देना, बार्टर सिस्टम के पॉइंट्स बन जाएंगे। अगर आपसे पूछे functions of money तो इसी लैक को हटा करके ये चारों पॉइंट दोबारा से लिख देना, तो ये functions of money बन जाएंगे। बिल्कुल सिंपल है, एक चीज दो दो बार लर्न करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो ऑफिशियली मनी की डेफिनेशन को देखते हैं एक बार। मनी, मनी वो है जो लॉ कहता है मनी है। अरे ये कैसी डेफिनेशन हुई? आपको याद होगा 8 नवंबर 2016 को मोदी जी आते हैं और बोलते हैं मित्रों आज रात 12 बजे से 500 और 1000 के नोट लीगल टेंडर नहीं होंगे। लीगल टेंडर मतलब कि हम ऑफिशियली आकर ये बोल रहे हैं कि कल से ये करेंसी हमारे सिस्टम में या हमारे जो इंडियन economy उसमें सर्कुलेट नहीं होगी, बंद हो जाएगी। तो Modi ji head of the government, उन्होंने आकर ये बात बोली। तो इसका मतलब क्या है कि मनी वो है जो लॉ कह रहा है मनी है। अगर कल को कानून बन जाए कि ये मार्कर मनी है, ये मार्कर, ये मार्कर, ये 10 रुपए की डिनोमिनेशन, ये 10 रुपए, तो अब आपको 100 रुपए की आइटम खरीदने के लिए ऐसे 10 मार्कर को एक्सचेंज करना पड़ेगा। तो basically money is just nothing but जब लॉ ने बोल दिया कि ये चीज मनी है तो हम लोगों को माननी पड़ेगी हाँ भाई ये मनी है, ठीक है। अब मनी की कौन कौन से टाइप्स होते हैं? सबसे पहले होता है legal tender money. Legal tender जैसे नाम से समझ आ रहा है, ये लीगली यूज्ड मनी है। आपके घर में 500, 1000, 20, 10, 50 इन सब के नोट हैं, वो सब लीगल टेंडर है, ठीक है। अब लीगल टेंडर में भी दो आता है, लिमिटेड टेंडर, अनलिमिटेड टेंडर। अब अनलिमिटेड टेंडर का मतलब है पेपर नोट्स, कितने भी पेपर नोट्स दे दो हम कभी मना करेंगे? 500 हजार के नोटों के लिए कभी मना किया है हम लोगों ने क्या? घर वालों से जब मिलते हैं, नहीं किया ना। अच्छा वही पापा हमें 10-10 रुपए के सिक्के करके अगर 1000 रुपए दे तो हमें थोड़ा सा लगेगा कि यार ये क्या, मतलब इतने सारे कॉइन क्यों दे दिए। तो बेसिकली लिमिटेड टेंडर है कॉइन, कि हम अपने डेब्ट्स, अगर मुझे किसी को 1 लाख रुपए देने हैं तो मैं सिक्के एक एक के थोड़ी दूंगा, वो मना कर सकता है कि मैं नहीं ले रहा इसको। और अनलिमिटेड टेंडर को कोई मना नहीं कर सकता, इसमें हम जितना मर्जी डेप्ट चुका सकते हैं हमारा, ठीक है। इतनी बात समझ आ गई। नेक्स्ट पॉइंट है नॉन लीगल टेंडर मनी, ऐसी मनी जिसको लेने के लिए बाउंड नहीं है कोई भी, मतलब इसके लिए आप एक्सेप्ट मना भी कर सकते हो, एक्सेप्ट भी कर सकते हो, ये आपकी चॉइस है। अगर मैं किसी को पढ़ाता हूं और वो मुझे चेक से पेमेंट कर रहा है और मुझे पसंद नहीं है चेक, तो मैं उसको साफ मना कर सकता हूं। परंतु अगर मुझे कोई कैश दे रहा है, लीगल मनी दे रहा है, तो मैं उस मनी को एक्सेप्ट करने से मना नहीं कर सकता, मेरे को वो लेनी पड़ेगी। तो हम लोग बात कर रहे हैं नॉन लीगल टेंडर मनी की। अब इसमें क्या-क्या आ जाता है? चेक्स आ जाते हैं, bank draft, bill of exchange. कोई भी व्यक्ति इनको लेने से मना भी कर सकता है, पर लीगल टेंडर मनी को लेने से मना नहीं कर सकता। इतनी बात समझ आ गई। तीसरा पॉइंट है बैंक मनी, इसको हम ऑप्शनल मनी भी बोल सकते हैं और बहुत ही सिंपल वे में हम इसको डिमांड ड्राफ्ट भी बोल सकते हैं। भी कोई व्यक्ति बाउंड नहीं है एक्सेप्ट करने पे, वो उसकी मर्जी है कि वो लेना चाह रहा है या नहीं लेना चाह रहा। तो ये तीन तरह के हमने मनी के टाइप्स देख लिए। अब हम मनी सप्लाई को देखते हैं। मनी सप्लाई के अंदर बेसिकली वो मनी आती है जो कि रेडीली अवेलेबल है लोगों के पास। अब करेंसी या तो लोगों की जेब में हो सकती है पब्लिक, या तो घर पे हो सकती है उनकी, या उनकी जेब में पॉकेट में हो सकती है, या वो करेंसी अपनी बैंक में रख सकते हैं।
अब बैंक में दो तरह के अकाउंट है, एक होता है सेविंग अकाउंट, एक होता है एफडी। तो सबसे पहले मनी सप्लाई में आता है एम वन सप्लाई। अच्छा, ये जितना भी आप कर्व देख रहे हो, ये जब हम ऊपर से नीचे आएंगे तो ये ब्रॉड होता जाएगा, ऊपर ये नैरो बेस है। कैसे, अब देखते हैं। एम वन के अंदर करेंसी और कॉइन जो पब्लिक की जेब में है, जो पब्लिक के घर पर है या जेब में है, या पब्लिक ने डिमांड डिपॉजिट अपने सेविंग अकाउंट बैंक, अपने सेविंग अकाउंट में जमा करवा रखे हैं बैंकों में, या अदर डिपॉजिट विद आरबीआई जो आरबीआई ने जो फॉरेन बैंक्स और गवर्नमेंट है उनके बिहाफ पर डिपॉजिट कर रखे हैं वो अमाउंट। फिर आता है एम टू, एम टू में एम वन का टोटल प्लस जो हमने पोस्ट ऑफिस जो हमने post office saving bank account होता है उसके अंदर हमने जमा करवा रखे हैं। अब इसको हमने एम टू में क्यों रखा, क्योंकि ये जो ये जो अमाउंट है ये हम चेक से विड्रॉ नहीं करा सकते, थोड़ा विड्रॉ करना थोड़ा सा हार्ड प्रोसेस है, इसलिए हमने इसको सेकंड एम टू के अंदर रखा है। थर्ड के अंदर है एम वन का total plus net time deposit जिसको हम एफडी बोलते हैं। अब देखो एफडी जैसे जैसे स्कोप बढ़ रहा है वैसे वैसे मनी को निकालना, मनी को बाहर निकालना इकोनॉमी में वो हार्ड होता जा रहा है। फिर उसके बाद आते हैं एम फोर के अंदर, एम फोर में एम थ्री का टोटल और जितनी भी डिपॉजिट्स है पोस्ट ऑफिस सेविंग बैंक में वो सारी। तो बेसिकली बिल्कुल सिंपल है, क्वेश्चन आएंगे आपको ये सारे पॉइंट्स दे दिया जाएगा और बोला जाएगा एम थ्री निकालिए, तो वो सिंपल पार्ट है, बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है इसके अंदर। तो आज हम लोगों ने मनी चैप्टर को कवर कर लिया क्योंकि ये बहुत छोटा सा चैप्टर था। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट चैप्टर को कवर करेंगे जो कि है बैंकिंग और जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है for the point of view of the boards. तो अगली वीडियो में मिलते हैं हम लोग। Bye bye, take care, see you soon.